फ्रेंड्स, आज हम बीएससी पार्ट थर्ड के पेपर थर्ड में पढ़ेंगे मुर्गी के परिवर्धन के बहत्तर घंटे तक के ऊष्मायन के मुख्य बिंदु, जिसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे स्ट्रक्चर ऑफ हेंस एग। मुर्गी का अंडा बहुपीतकी मैक्रोलेसिथल व गोलार्ध पीतकी टीलोलेसिथल होता है, जिसके कारण जीव द्रव्य एक छोटे से क्षेत्र में सीमित रहता है। इसे ब्लास्टोडिस्क या जनन डिस्क, जर्माइनल डिस्क कहते हैं। यह डिस्क सक्रिय ध्रुव पर स्थित होती है। मुर्गी के अंडे को कुछ भागों में बांटा है, जिसमें से प्रथम है अंडाणु, दूसरा एल्बुमिन, तीसरा कवच झिल्लियाँ या शेल मेम्ब्रेन्स और चौथा शेल। अंडाणु ओवम के बारे में पढ़ते हैं तो अंडाशय से निकलने वाला अंड प्राथमिक अंड अवस्था में होता है। इसमें बहुत अधिक मात्रा में पीतक होता है, अतः जीव द्रव्य सक्रिय ध्रुव पर जननिक डिस्क ब्लास्टोडिस्क के रूप में स्थित होता है। यह लगभग तीन सेंटीमीटर व्यास की होती है। अंडक के चारों ओर एक झिल्ली जोना रेडिएटा की रूपांतरण होती है, वह इससे इसकी उत्पत्ति होती है। भीतरी स्तर का निर्माण अंडाशय द्वारा होता है एवं बाहरी स्तर का निर्माण अंडवाहिनी के अग्रभाग में होता है। पीतक में एक केंद्रीय संहति सफ़ेद पीतक की एकांतर क्रम क्रम में व्यवस्थित संकेंद्रित परतें होती हैं। सफ़ेद पीतक का एक स्तंभ जिसे लेटिब्रा कहते हैं, यह केंद्र केंद्रीय सफ़ेद पीतक से चलकर ब्लास्टोडिस्क की निचली सतह तक स्थित होता है। यहाँ हम देख सकते हैं कॉडल एंड, ये ब्लास्टोडिस्क न्यूक्लियस ऑफ पेंडर जो खाली जगह दिखाई दे रही है वो न्यूक्लियस ऑफ पेंडर, लेटिब्रा वाइट सफ़ेद पीतकी का जो एकांतरित क्रम है वो लेटिब्रा, येलो योक और वाइट योक और ये वाइटलाइन मेम्ब्रेन। अब योक व ब्लास्टोडिस्क के डिस्ट्रीब्यूशन को प्रदर्शित करते हुए यहाँ चित्र है, जिसमें counter clockwise distribution of yolk and blastodisc यहाँ हम देख सकते हैं। दूसरा clockwise spiral distribution of yolk and blastodisc. इसे पेंडर का केंद्रक न्यूक्लियस ऑफ पेंडर कहते हैं। रासायनिक दृष्टि से पीतक अड़तालीस दशमलव सात प्रतिशत जल, बत्तीस दशमलव छः प्रतिशत फॉस्फोलिपिड्स व वसा, सोलह दशमलव छः प्रतिशत प्रोटीन्स, एक प्रतिशत कार्बोहाइड्रेट्स और एक दशमलव एक प्रतिशत अन्य रसायन से मिलकर बनता है। ब्लास्टोडिस्क के मध्य में युग्मनज का केंद्रक स्थित होता है। वह परिधीय भाग को जो कि सफ़ेद होता है जिसको पेरीब्लास्ट कहते हैं, केंद्रक यहाँ विदलन में जाता है।
एल्बुमिन निषेचित अंडाणु जब अंडवाहिनी से गुजरता है तो इसके चारों ओर मोटी परत एल्बुमिन की जमा हो जाती है। ये दो भागों में बटा होता है। पीतक झिल्ली को घेरे एल्बुमिन गाढ़ा होता है। इसे गाढ़ा एल्बुमिन या डेंस एल्बुमिन कहते हैं। इस गाढ़े एल्बुमिन से दो ऐठी हुई रज्जुएँ युग्मनज के सीमांत पर एक एक करके बनती हैं। इसका निर्माण अंडे के घूर्णन के कारण होता है। केलाजा के निर्माण को केलेजा जनी कहते हैं। ये भ्रूण को परिवर्धन के समय अपनी स्थिति में रखती है। इस संघन एल्बुमिन के ऊपर फिर एक मोटी परत जलीय एल्बुमिन की पाई जाती है। एल्बुमिन को सफ़ेद अंड भी, द वाइट ऑफ एग भी कहते हैं। इसमें पिचासी प्रतिशत जल, पंद्रह प्रतिशत प्रोटीन्स होते हैं। प्रोटीन्स का लगभग चौरानवे प्रतिशत भाग एल्बुमिन प्रोटीन होता है। यह तृतीय अंड झिल्ली बनाता है। पूरे एल्बुमिन का स्राव अंडवाहिनी के मैग्नम भाग से होता है। नेक्स्ट, शेल मेम्ब्रेन। एल्बुमिन के चारों ओर दो कवच झिल्लियाँ पाई जाती हैं। इसका स्राव अंडवाहिनी के इस्थमस भाग से होता है। ये झिल्लियाँ केराटिन तंतुओं की बनी होती है। दोनों कवच झिल्लियाँ निकटतः सटी होती हैं, केवल अंडे के कुंद सिरे को जोड़कर यहाँ से एक दूसरे से वायु गुहा द्वारा अलग रहती है। अंड निष्वेषण के समय यह वायु गुहा हवा से भर जाती है। यह भ्रूण के शोषण में सहायता करती है। अंड निष्वेषण के समय हवा गुहा छोटी होती है, पर धीरे धीरे बड़ी होती जाती है। नेक्स्ट, कवच, शेल। कवच अंडे का सबसे बाहरी सुरक्षात्मक आवरण है। यह सफ़ेद, छिद्रित व कैल्शियम में होता है। इसका श्रवण अंडवाहिनी के गर्भाशय भाग में स्थित अंडावरणी ग्रंथियां करती है। कवच में लगभग सात हजार छिद्र पाए जाते हैं। प्रत्येक छिद्र का व्यास दशमलव जीरो चार से दशमलव जीरो पाँच मिलीमीटर होता है। छिद्र संख्या में कुछ भाग में अधिक होते हैं। इन छिद्रों द्वारा ऑक्सीजन व कार्बन डाइऑक्साइड का आदान प्रदान होता है। अंडा देने के समय यह नर्म होता है, पर शीघ्र ही हवा के संपर्क में आकर कठोर हो जाता है। कवच में अधिक मात्रा में प्रोटीन पाई जाती है। कवच झिल्लियाँ व कवच भी तृतीय झिल्लियाँ कहलाती हैं। अंडा निषेचन के 24 घंटे बाद बाहर निकाल दिया जाता है, लेकिन वास्तविक अंडा परिपक्व अंडाणु होता है। युग्मनज का आगे का परिवर्तन तब होता है जब मादा अंडे को सेने लगती है। इसे ऊष्मायन कहते हैं। ऊष्मायन लगातार 21 दिन तक 103 डिग्री फ़ारेनहाइट ताप पर चलता रहना आवश्यक है। उसके बाद अंडे में से चूजा निकलता है। Now thank you for watching.